Hello cricketers, cricket cardio की नई वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। How to overcome nervousness in cricket. आज की वीडियो में दोस्तों हम सबसे पहले nervousness के ऊपर बात करेंगे, उसके बाद मैं आपको तीन tips बताने वाला हूं जिससे आपकी nervousness काफ़ी कम हो जाएगी। क्योंकि दोस्तों आपकी जो performance होती है वो nervousness पे काफ़ी ज़्यादा डिपेंड करती है। मेरे जो भी बिगनर दोस्त हैं और जो भी दोस्त cricket trials देने के लिए तैयार हो रहे हैं वो कहीं ना कहीं नर्वस तो ज़रूर होते होंगे। तो आज की वीडियो को आप ज़रूर पूरा एंड तक देखना, क्योंकि जो जो मैंने टिप्स शेयर करी है हर एक मिनट में कोई ना कोई टिप आपको मिली जाएगी। तो जो भी टिप शेयर करी है उसको आपको सुनना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, लास्ट तक ज़रूर देखना। बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। तो cricketers, nervousness एक ऐसी चीज होती है जो हर एक cricket प्लेयर या फिर कोई भी स्पोर्ट्स पर्सन अपनी लाइफ में कहीं ना कहीं फेस जरूर करता ही है। चाहे वो अपने cricket की शुरुआत कर रहा हो या फिर ट्रायल दे रहा हो या फिर कोई भी किसी टाइप के मैचेस या टूर्नामेंट्स खेल रहा हो। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये बहुत ही नेचुरल चीज़ होती है, ये नॉर्मल चीज़ होती है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। ये हमारे ह्यूमन के अंदर नेचुरल ह्यूमन टेंडेंसी होती है। अब मैं आपको एक एबीडी का एग्जाम्पल देता हूँ। एबीडी ने अपने आईपीएल के पोस्ट मैच, जब आरसीबी वर्सेस राजस्थान रॉयल्स का मैच चल रहा था, उसमें एबीडी ने 22 बॉल्स में 55 रन स्कोर करे थे। उसमें आरसीबी 178 का टारगेट चेज कर रही थी। उसमें पोस्ट मैच इंटरव्यू में एबीडी ने क्या लाइन कही थी वो मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ। I am very nervous and erratic in a chase and I get very stress like any player. देखो दोस्तों, अगर इतने बड़े दर्जे का प्लेयर एबी डिविलियर्स जैसा प्लेयर अगर ये बात कह रहा है तो आपको एक बात तो समझ में आ गई होगी कि nervousness कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसे हम जड़ से उखाड़ के फेंक सकते हैं। Nervousness को हम किसी हद तक कम कर सकते हैं, बट उसे कंप्लीटली रिमूव हम अपनी बॉडी में से नहीं कर सकते। तो आज की वीडियो में आपको तीन tips बताने वाला हूं। अब मैं आपको तीनों tips जल्दी से एक्सप्लेन कर देता हूं। अब सबसे पहले दोस्तों हमारे पास पॉइंट आता है ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना और ज़्यादा से ज़्यादा मैचेस खेलने का। इन दोनों चीज़ों को करके दोस्तों हमें क्या हासिल होने वाला है। सबसे पहले मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल दे देता हूँ गली cricket का। आप में से जो भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं, आप कमेंट करके अभी बताएं कि क्या आपको गली cricket खेलते हुए nervousness फील होती है या नहीं। अब मोस्टली दोस्तों आप में से काफ़ी सारे लोगों का जवाब होगा ना। अब ये क्यों होता है? क्योंकि दोस्तों आप गली cricket जो है रोज जाते हो, रेगुलर बेसिस पे जाते हो, आप रोज जाके मैच खेलते हो, वहाँ पे मैच लगाते हो एक दूसरे के साथ, आपकी जो भी राइवलरी होती है रोज आप मैचेस खेलते हो। आप जब रोज प्रैक्टिस करोगे, जब रोज अपने मैच खेलने जाओगे, आपका ऑटोमेटिकली सेल्फ confidence बढ़ता जाएगा। तो इसीलिए दोस्तों ये पहला पॉइंट था।
और हाँ, एक बात को और आपको ध्यान में रखना, आप जो भी प्रैक्टिस कर रहे हो अच्छे से अच्छे प्लेयर्स के साथ करो, आपसे जो भी स्लाइटली बेटर प्लेयर है ना उसके साथ प्रैक्टिस करो, उसके साथ मैच लगाओ, ठीक है। लेदर का हो चाहे वो आप गली cricket खेल रहे हो या कॉस्को का cricket हो। अब दूसरा पॉइंट दोस्तों उन प्लेयर्स के लिए जो मैच से पहले और मैच के दौरान काफ़ी ज़्यादा नर्वस रहते हैं। देखो दोस्तों, आपको कभी भी अपने performance को लेके ज़्यादा सोचना ही नहीं है कि यार मैं batting में आज कितने रन मार पाऊंगा, क्या आज मैं bowling में विकेट ले पाऊंगा या नहीं, यार fielding करते टाइम अगर मेरे साथ कोई कोई मतलब कोई आपसे कैच छूट गई या फिर मिसफील्ड हो गई, आपको ये सारे क्वेश्चंस अपने दिमाग में लेके ही नहीं आने हैं। आपको क्या करना है, आपको अपने दोस्त जो भी आपके टीममेट्स हैं उनके साथ बात करो, उनका हौसला बढ़ाओ। आपको टीम में ही एक इतना अच्छा एटमॉस्फेयर बना लेना है जिसकी वजह से आपकी nervousness ऑटोमेटिकली दूर हो जाए। आपने वीरेंद्र सहवाग जी को देखा ही होगा, उनने काफ़ी ज़्यादा काफ़ी इंटरव्यूज़ में ये भी बोला है कि वो batting करते हुए गाना गाते थे या फिर कभी वो नर्वस होते थे तो गाना गाते थे या गाने सुनते थे। तो दोस्तों आप उनसे भी एक एग्जाम्पल ले सकते हो। अगर आप अपना ऐसी कोई एक्टिविटी ढूंढ सकते हो जिससे आपकी nervousness कम हो सकती है तो आप वो भी ज़रूर प्रैक्टिस कर सकते हो। मोस्टली मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बताऊं तो मैं गाने सुन लेता हूं, मैं अपने दोस्तों के साथ बातचीत कर लेता हूं, तो इससे मेरी nervousness काफ़ी ज़्यादा कंट्रोल हो जाती है। तो ऐसी एक्टिविटी आपको अपने लिए ढूंढनी होगी और फिर वो आप प्रैक्टिस कीजिए और nervousness को दूर भगा दीजिए। अब तीसरा पॉइंट आता है दोस्तों सेल्फ बिलीफ का। आपको अपने दिमाग में एक बात तो रख लेनी है, चाहे कुछ भी हो जाए दोस्तों, आपको अपने confidence को नीचे गिरने नहीं देना, आपको अपने confidence को टूटने नहीं देना है। आप आज परफॉर्म नहीं कर रहे हो, कल परफॉर्म नहीं कर रहे हो, यार दोस्तों परसों आपका दिन होएगा, आप अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए और फिर उसके बाद performance दीजिए। अब मैं आपको एक और एग्जांपल दे देता हूँ जो अभी मतलब ऑस्ट्रेलिया वर्सेस वेस्ट इंडीज़ की सीरीज चल रही थी, टी ट्वेंटी का मैच था, उसमें लास्ट ओवर में 11 रन्स चाहिए थे और स्ट्राइक पे थे रसल और लास्ट ओवर डाल रहे थे ऑस्ट्रेलिया की तरफ से मिचेल स्टार्क। अब आपको पता ही है दोनों कितने ही अच्छे प्लेयर हैं, जहाँ पे स्टार्क इतने अच्छे बॉलर है वहीं पे रसल जैसे इतने बैट्समैन दो बॉल में 11 रन आसानी से बना सकते थे। अब इसमें क्या है, nervousness को किसने ज़्यादा अच्छे से होल्ड किया वही मैच निकाल के लेके जा सकता है। अब मिचेल स्टार्क ने आए और चार लगातार उनके पैरों की साइड कुछ यॉर्कर्स थी, कुछ फुल लेंथ डिलीवरीज थी, उन्हें पता था कि उनकी वीकनेस है, वो वहां पे अगर तेज से हिट करेंगे तो वो रसल अच्छे से शॉट नहीं खेल पाएंगे। चार लगातार डॉट बॉल फेंकी, वहीं पे रसल सिंगल भी नहीं ले सकते थे इसलिए सिंगल नहीं ले पाए थे, तो इसकी वजह से चार डॉट हो गई। अब दो बॉल में उन्हें ग्यारह रन चाहिए थे, तो उसमें वहीं पे पांचवी बॉल पे फिर उन्होंने दो रन लिए और लास्ट बॉल पे चौका मार के इसी की वजह से ऑस्ट्रेलिया जीत गई। अब देखो दोस्तों यहाँ पे मिचेल स्टार्क को भी nervousness हो रही होगी क्योंकि रसल जैसा इतना हट्टा कट्टा तगड़ा किसी भी स्टेडियम में छक्के मार दे, उन जैसा बैट्समैन आपके सामने हो तो किसको nervousness नहीं होगी। इसमें बात आती है nervousness आप कैसे होल्ड करते हो, आप अपनी नर्व्स को कैसे कंट्रोल करते हो और आपने जो प्रैक्टिस की है उसको आप अपने मैच में कैसे परफॉर्म करके दिखाते हो। तो दोस्तों ये वीडियो बनाने का बस मेरा यही मकसद था कि मैं nervousness के टॉपिक के ऊपर आप लोगों की मदद कर पाऊँ। जी हाँ दोस्तों, आप मेरी भी मदद कर सकते हो। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ और कमेंट करके ज़रूर बताना आपने फर्स्ट टाइम अपनी ज़िंदगी में nervousness कब फेस करी थी। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन भी दबा दो यार, जैसे ही मेरी वीडियो आएगी फटाफट से पता चल जाएगी। तो अब मिलेंगे दोस्तों अगली वीडियो में। जय हिंद, नमस्कार।